नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं कपिल आपके साथ। हम बात कर रहे हैं भारत जोड़ो यात्रा की। राहुल गांधी बदरपुर बॉर्डर पर हरियाणा से राजस्थान, राजस्थान में नहीं बल्कि दिल्ली में एंटर कर चुके हैं और ये यात्रा जो है अब कहा जा रहा है कि आज 23 किलोमीटर का सफर तय करेगी पूरी दिल्ली में और शाम को जाकर ये लाल किले पर खत्म होगी। अब देखना ये होगा कि दिल्ली में पहुंचने के बाद राहुल गांधी इस यात्रा के दौरान क्या कहते, क्या सुनते हुए नजर आएंगे, क्योंकि कहा जा रहा है कि दिल्ली में एडवाइजरी जारी कर दी है जाम को लेकर, क्योंकि ट्रैफिक जबरदस्त होने वाला है और वैसे भी दिल्ली देश की राजधानी है और कहीं ना कहीं आवास की अगर बात करी जाए सरकारी तो वहीं पर सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी भी रहती हैं। तो दिग्गज नेता जितने भी हैं congress के वो जरूर अब दिल्ली में ही नजर आएंगे। जहां तक बात है बदरपुर बॉर्डर की, बदरपुर बॉर्डर से सुबह 11 बजे इसकी शुरुआत हुई और आश्रम पर जाकर ये यात्रा रुकेगी 2 घंटे के लिए, फिर 1 बजे फिर से यात्रा प्रारंभ होगी, शुरू होगी और फिर रात को देर शाम लाल किले पर जाकर ये खत्म होगी। अब भारत जोड़ो यात्रा की जहां तक बात है तो इसमें प्रियंका गांधी और सोनिया गांधी भी आज नजर आने वाली हैं। उसके साथ साथ 117 ऐसे दिग्गज नेता हैं congress के, बड़े कदवार नेता हैं जो इस यात्रा में आपको और हमें देखने को मिलने वाले हैं, यानी कि नजर आने वाले हैं। अब भारत जोड़ो यात्रा दिल्ली में आई है तो इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो कुछ समय बाद देखने को मिलेगा, या फिर शाम को क्या-क्या प्रतिक्रियाएं आती हैं वो चाहे congress के बड़े-बड़े नेताओं की तरफ से हो या फिर भाजपा के नेताओं की तरफ से हो, ये देखने वाली बात होगी। और जहां तक भारत जोड़ो यात्रा की बात है तो ये आज यानी कि आज की अगर हम बात करें तो 24 तारीख है, यहां पर विराम लेगी और इसके बाद 3 जनवरी को एक बार फिर से यात्रा दिल्ली से ही शुरू होगी। उसके बाद यूपी से लेकर और पंजाब तक ये यात्रा जाने वाली है। तो कंटेनरों को ठंड के लिए तैयार किया जाएगा, ऐसा congress का कहना है, क्योंकि साल का अंत हो रहा है तो एक तरह से इस लंबी यात्रा को जो सितंबर से शुरू हुई थी, इस यात्रा को विराम दिया जाएगा। तो अब हम आपको बताते चलते हैं कि जो ये यात्रा शुरू हुई थी इसने कहां कहां से और कैसे कैसे ये सफर तय किया है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कन्याकुमारी से इस यात्रा की शुरुआत हुई थी और कन्याकुमारी से पहले केरल गए थे, वायनाड गए थे राहुल गांधी, और जहां उन्होंने 7 जिलों के साथ साथ 440 किलोमीटर तक का सफर तय किया। अब इसके बाद उन्होंने कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत की और ये यात्रा बताया जा रहा है, ऐसा congress की तरफ से लगातार कहा जा रहा है कि ये यात्रा कहीं से भी चुनावी यात्रा नहीं है, ये बेरोजगारी के खिलाफ है, ये महंगाई के खिलाफ है, ये भाजपा के खिलाफ है और उन सब सभी चीजों के खिलाफ है जो अन्याय से जुड़ी हुई है। यानी उनका कहीं ना कहीं ये भी कहना है कि भाजपा जो है वो देश के लोगों के साथ अन्याय कर रही है। महंगाई का वादा करके आई थी कि महंगाई घटाई जाएगी, महंगाई कम नहीं हुई है। जहां तक बात करी जाए तमाम मुद्दों की, चाहे वो जीएसटी हो जिसमें कहा गया कि लोगों के रोजगार चले गए, लोगों की नौकरियां चली गईं और कई लोगों की जान तक चली गई। तो इसके बाद जहां तक बात कर रहे हैं हम लोग, कन्याकुमारी से इस यात्रा की शुरुआत हुई। उसके बाद ये यात्रा तमिलनाडु पहुंची। तमिलनाडु में तमाम तरह के दिग्गज congress के जो नेता हैं वो राहुल गांधी के साथ रहे। गांव-गांव, शहर-शहर और छोटे से छोटे कहा जा रहा है कस्बों तक ये यात्रा पहुंचेगी। इसके बाद ये आंध्र प्रदेश पहुंची, आंध्र प्रदेश के बाद तेलंगाना पहुंची और वहां से होते हुए ये यात्रा महाराष्ट्र पहुंची। महाराष्ट्र में जो है वीर वीर सावरकर को लेकर विवाद हुआ। उसके बाद मध्य प्रदेश जब पहुंचे तो फिर एक विवाद हुआ। यानी ये यात्रा जैसे ही महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की तरफ बढ़ी, वैसे वैसे इस यात्रा से आ, कह लीजिए कि तमाम तरह के जो है इस पर आरोप लगने लगे और तमाम तरह की कंट्रोवर्सीज इससे जुड़ने लग जुड़ने लगी। उसके बाद हम बात करें तो ये यात्रा जो है राजस्थान पहुंची। जब राजस्थान पहुंची तो एक बड़ा चैलेंज हो चुका था, क्योंकि कहा यह जा रहा था कि राजस्थान जैसे ही राहुल गांधी पहुंचेंगे, अशोक गहलोत का गुट हो या सचिन पायलट का गुट हो, दोनों ही कोशिश करेंगे कि राहुल गांधी को इंप्रेस किया जाए, यानी राहुल गांधी को कहीं ना कहीं ये दिखाया जाए कि हमारी पावर जो है वो ज्यादा है। तो जब दौसा पहुंचे राहुल गांधी तो तमाम तरह के नारे लगे और ये नारे समर्थन में थे, सचिन पायलट के समर्थन में नारे थे और कहीं ना कहीं ये सचिन पायलट का शक्ति प्रदर्शन भी था। हो सकता है कि उन्होंने पहले ही अपने कार्यकर्ताओं से कह दिया हो कि जब मैं दौसा पहुंचूंगा, राहुल गांधी आएंगे, तो आपको हमारा और अपना शक्ति प्रदर्शन करना है, क्योंकि कहीं ना कहीं राहुल गांधी भी, क्योंकि अगले साल राजस्थान में इलेक्शन होने वाले हैं और उसके बाद लोकसभा का इलेक्शन होने वाला है, तो राहुल गांधी भी ये देखना चाह रहे होंगे कि अशोक गहलोत क्या वाकई दोबारा सीएम बनाने के लायक है। यानी जादूगर के नाम से तो अशोक गहलोत को जाना जाता है, ये सब हम लोग जानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब ये देखा जाएगा कि congress को किससे फायदा होता है। इसके बाद ये यात्रा जो है तीन दिन के लिए हरियाणा में पहुंची। हरियाणा में तमाम तरह की जो है वो चीजें हुई, तमाम तरह के आरोप लगे और हरियाणा के दौरान ही कह दिया गया कि पंजाब ना आए राहुल गांधी। खालिस्तानी जो है एक ग्रुप है, इसको आतंकी ग्रुप भी कहा जाता है, तो उनका ये कहना था कि जो राहुल गांधी हैं और जहां तक इंदिरा गांधी जो हमारी पूर्व प्रधानमंत्री रही हैं, उनके ऊपर आरोप लगाए गए कि उनकी वजह से लगातार जो है वो चौरासी में सिखों को काफी नुकसान झेलना पड़ा और जो दंगे हुए थे उसमें काफी सारे सिखों की जान भी चली गई थी। तो इस तरह की चीजें जो है वो कही गई और कहा गया कि अगर राहुल गांधी पंजाब में आते हैं तो इसका उन्हें आ, काफी बुरा नुकसान आ, हो सकता है, नुकसान भुगतना पड़ सकता है। तो ये यात्रा जो है लगातार बढ़ रही है और कहा यह जा रहा है congress की तरफ से कि पांच महीने में ये जो यात्रा है ये बारह राज्यों से होकर गुजरेगी। इसमें लगभग लगभग तीन हजार पांच सौ सत्तर किलोमीटर की जो दूरी है वो राहुल गांधी तय करेंगे। अब इस यात्रा के बारे में एक खास बात और है कि राहुल गांधी हर दिन लगभग 23 किलोमीटर पैदल चलते हैं और इस यात्रा के दौरान वो कोशिश करते हैं कि जहां से वो गुजर रहे हैं वहां जो रहने वाले लोग हैं उनकी तमाम तरह की जो समस्याएं हैं वो जाने पहचाने, क्या वहां के मुद्दे हैं, क्या लोगों को वहां दिक्कत हो रही है। और आम जनजीवन में मतलब ऐसा कभी राहुल गांधी ने क्या किसी भी भाजपा नेता ने या फिर देश के किसी ऐसे नेता ने नहीं किया, क्योंकि हम आज़ादी से पहले हमने देखा था कि गांधी जो हैं, महात्मा गांधी जो हैं, उन्होंने दांडी मार्च किया था। इस दौरान वो शुरुआत जो है उन्होंने अकेले करी, फिर धीरे धीरे लोग जुड़ते गए और हम देखते थे कि वो एक दिन के अंदर कई घंटों ऐसे पैदल चला करते थे। तो राहुल गांधी ने भी कुछ उसी तरह का उसी तरह की चीज करके दिखाई है। लेकिन आजादी के बाद अगर हम देखें सत्तर सालों में तो ये कुछ नई तरह की चीज है। अगर हम भाजपा की बात करी बात करें तो हमने कई तरह के रथ देखे, कई तरह की अलग अलग चीजें देखी, कारों में रैलियां हुई, बड़ी बड़ी जीपों में रैलियां हुई, बसों में रैलियां हुई, लेकिन इस तरह की रैलियां हमें नजर नहीं आई। तो जहां तक इस बात इस भारत जोड़ो यात्रा की समापन की बात है तो ये कश्मीर में जाकर लाल चौक पर इसका एंड किया जाएगा, वहां झंडा फहराया जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक दिन में राहुल गांधी तीन सौ, तीन सौ नहीं माफ कीजिएगा तेईस किलोमीटर की यात्रा तय कर रहे हैं और इस यात्रा में 117 बड़े बड़े दिग्गज नेता अलग अलग समय पर शामिल रहने वाले हैं। तो इस यात्रा के लिए लगभग 60 कंटेनरों को तैयार किया गया है। और जहां तक इस यात्रा की बात है तो सबसे बड़ी ये बात है कि जब खाने की बात आती है तो राहुल गांधी ने यही तय किया था कि जहां से भी हम गुजरेंगे उन्हीं लोगों के संग हम खाना खाएंगे जिस तरह का वो खाना खाते हैं। तो ये एक कहीं ना कहीं एक अच्छा मैसेज है, एक पॉजिटिव मैसेज है कि जहां पर वो खाना खाएंगे वहां पर उनके मुद्दे जानेंगे, उनसे बात करेंगे और ये कहीं ना कहीं सुर्खियों में भी आएगा, क्योंकि बड़े-बड़े नेता जब लोगों के घर पे खाना खाते हैं तो ये न्यूज़ बनती है और फिर वो न्यूज़ कब जो है वो वायरल हो जाए कोई नहीं जानता। इसके साथ साथ एक और आदेश दिया गया है कि कोई भी बड़ा नेता, चाहे वो राहुल गांधी हो, चाहे वो उन्हीं के कदवार के कोई और बड़े नेता हो, वो कोई भी होटल में नहीं रुकेगा। यानी कि जो 60 कंटेनर तैयार किए गए हैं उन्हीं में तरह की, सभी तरह की सुविधाएं हैं, तो उन्हीं में जो है उन्हीं 60 कंटेनर में सभी जो नेता हैं वो उन 60 कंटेनर में रुकेंगे। अब इन कंटेनरों को 10 दिन के दौरान जब ये यात्रा रुक रही है तो ठंड के लिए तैयार किया जाएगा, क्योंकि दिल्ली में खासा अच्छी ठंड पड़ती है, पंजाब की बात करी जाए तो वहां पर भी जो है वो अच्छी खासी ठंड हमें नजर आती है। अब इस यात्रा में हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कुमारी शैलजा, रणदीप सुरजेवाला, शक्ति सिंह गोविल और उसके साथ साथ बड़े-बड़े जो नेता हैं वो शामिल होने वाले हैं। और जहां तक बात करी जाए इस भारत जोड़ो यात्रा की, तो congress की ओर से क्या-क्या कहा गया है वो भी अब आपको बता देते हैं। उन्होंने महंगाई पर खासा जोर दिया है, कहा है कि महंगाई जिस तरह से बढ़ती जा रही है, congress जब आई थी congress नहीं, जब भाजपा आई थी तो उन्होंने कहा था कि हम महंगाई कम करेंगे, चाहे वो सरसों के तेल के दाम हो, चाहे वो खाने की तमाम तरह की चीजें हो, वो लगातार कम करेंगे। पेट्रोल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं, इस पर भी उन्होंने हल्ला बोला है। बेरोजगारी के खिलाफ खास तौर पर congress ने हल्ला बोला है और ऐसा कहा है कि बेरोजगारी जो है वो भारत में लगातार बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, लोगों को नौकरियां नहीं मिल रही हैं, युवाओं की उम्र जो है वो चली जाती है। सरकारी नौकरी की जब तैयारी की जाती है तो एक वक्त तक ही आप सरकारी कॉम्पिटिशन का एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन जब वो सरकारी कॉम्पिटिशन का एग्जाम देने के लिए आपकी उम्र चली जाती है तो आपको खासा इसका नुकसान उठाना पड़ता है। वहीं उन्होंने कहा कि एक नफरत की आग जो है वो भाजपा ने जलाने का काम करा है। हिंदू मुस्लिम की राजनीति एक नई राजनीति उन्होंने खड़ी कर दी है। जब congress हुआ करती थी तब इस तरह की चीजें सामने नजर नहीं आती थी, लेकिन अब जब से भाजपा सामने आई है, भाजपा सत्ता में आई है पिछले दस सालों से, तब हिंदू मुस्लिम की राजनीति खासा बढ़ गई है और इस तरह की जो नफरत है इसकी जगह भारत में बिल्कुल भी नहीं है। इसके साथ साथ उन्होंने ट्वीट भी करा, लगातार वो ट्वीट करते रहते हैं और सरकार पर हमला बोलते रहते हैं। तो उन्होंने कहा कि महंगाई हटाओ, बेरोजगारी मिटाओ, इस तरह का एक उन्होंने नारा भी दिया है, नफरत मत फैलाओ। तो ये पूरा नारा है, महंगाई हटाओ, बेरोजगारी मिटाओ और नफरत मत फैलाओ। तो इस तरह के नारे भी जो है वो congress की तरफ से लगातार सामने आ रहे हैं। और हिंदुस्तान की आवाज लेकर दिल्ली हम आ गए। उन्होंने कहा जब दिल्ली आए हैं तो उन्होंने कहा कि हम हिंदुस्तान की आवाज है, ये हमारी आवाज नहीं है, ये जनता की आवाज है और इस आवाज को लेकर हम दिल्ली आए हैं। अब दिल्ली आने के बाद लाल किले से कुछ लोग होंगे उनके साथ, राहुल गांधी के संग, जो कार से राजघाट पहुंचेंगे। वहां पर महात्मा गांधी की जो समाधि है वहां पुष्पांजलि यानी कि थोड़ी देर रुकेंगे, वहां ध्यान लगाएंगे और कोशिश यही करेंगे कि महात्मा गांधी के जो आदर्श है उन पर चलने की कोशिश करेंगे और वहां से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। उसके बाद उसके बाद जो है वो शांतिवन में जो जवाहरलाल नेहरू हैं, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रहे, उनकी समाधि पर भी जाएंगे। तो इस तरह की चीजें, इस तरह का कार्यक्रम रहने वाला है। यानी कि आज दिल्ली में तेईस किलोमीटर की यात्रा होगी और इस दौरान काफी लोगों को जाम भी देखने को मिल सकता है। यात्रा की जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्यारह बजे राष्ट्रीय राजधानी में आश्रम चौक पर रुकेगी और फिर एक बजे फिर से शुरू हो जाएगी। तो इस राहुल गांधी की इस भारत जोड़ो यात्रा में एक खास बात और है कि कमल हासन जो साउथ के सुपरस्टार है वो भी शामिल होने वाले हैं और उसके साथ साथ जो स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं भारत की तरफ से, उनके परिवार, मतलब न सिर्फ वो जो स्वतंत्रता सेनानी आज भी जिंदा है वो भी शामिल होंगे और उनका परिवार भी इसमें शामिल होने वाला है। और जहां तक कोरोना की बात है तो इस भारत जोड़ो यात्रा से कोरोना को लगातार जोड़कर देखा जा रहा था। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जो मनसुख मांडविया हैं उनका ये कहना था कि ये भारत जोड़ो यात्रा जो है वो कहीं ना कहीं अब कोरोना को फैला सकती है, क्योंकि हजारों की संख्या में चलते चलते ये पता नहीं चला कि कब जो फॉलोअर्स है राहुल गांधी के, जो समर्थक हैं, कांग्रेसी कार्यकर्ता हैं, वो कब लाखों में हो गए, कब उनको इतना ज्यादा प्यार मिलने लगा, ये किसी को भी नहीं पता चला। तो कहीं ना कहीं भाजपा इससे हो सकता है कि डरी हुई हो या वाकई में एक एडवाइजरी जारी करके वो ये चाहती हो कि कोरोना की पहली, दूसरी और तीसरी लहर की तरह वापस से लोग और देश उस परेशानी में ना पड़ जाए। तो उन्होंने कहा है कि भाई जो congress की भारत जोड़ो यात्रा है अब मास्क लगाकर होगी। सभी जो भी एडवाइजरी जारी करी गई थी उनका ध्यान रखा जाएगा। और जयराम रमेश जो है, जो congress के बड़े नेता हैं और सांसद भी हैं, उन्होंने ऐसा बोला है कि भारत जोड़ो यात्रा के बाद अब 26 जनवरी से 26 मार्च तक हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा जो है वो चलाई जाएगी हर बूथ, हर ब्लॉक लेवल पर। और बार बार congress का यही कहना है कि ये जो भारत जोड़ो यात्रा है या फिर हाथ जोड़ हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा है, ये कहीं भी चुनावी यात्रा नहीं है, को, कोई चुनावी स्टंट नहीं है। हम चाहते हैं कि लोगों की परेशानियों, लोगों के मुद्दे सरकार तक पहुंचाए जाए और विपक्ष के तौर पर हमारा यही काम है। राजस्थान से एक बड़ी खबर आई थी जिसमें कहा गया था कि हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा जो है वो प्रियंका गांधी पहले राजस्थान में लेकर चलने वाली थी और इसको कहीं ना कहीं भाजपा जो है चुनाव से लेकर देख रही है, यानी कि 2023 में जो राजस्थान के अंदर एक बार फिर से चुनाव होने वाले हैं तो उसको लेकर ये कहा जा रहा था कि प्रियंका गांधी हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा जो है वो लीड करने वाली हैं। लेकिन फैसला congress की तरफ से बदल दिया गया और अब सचिन पायलट को ये जो कमान है ये थमा दी गई है। तो एक तरफ इशारा भी जाता है कि कहीं ना कहीं अशोक गहलोत और जो उनका गुट है वो इससे खासा नाराज होगा और दुखी भी हो सकता है, लेकिन सचिन पायलट का जो गुट है वो जरूर खुश होगा और उसका यही कहना होगा कि भाई अगर उसको यानी कि सचिन पायलट को इतनी बड़ी जिम्मेदारी मिलती है और पूरे राजस्थान भर में एक बार फिर से जानने का मौका मिलेगा कि कहाँ क्या तमाम तरह की समस्याएं हैं और बाकी क्या चीजें हैं, तो वो एक अच्छी बात होगी। राहुल गांधी की जहां तक बात है, प्रियंका गांधी की जहां तक बात है, तो अब सचिन पायलट का झुकाव और राहुल गांधी का झुकाव सचिन पायलट के प्रति बढ़ता जा रहा है। लगातार हम फोटोज में देख रहे हैं, ट्वीट्स में देख रहे हैं और चाहे वो वीडियोज हो, लगातार गले मिलते हुए नजर आ रहे हैं राहुल गांधी से सचिन पायलट। तो हम जिस तरह से चीजों को देखते जा रहे हैं वहां तो यही कह सकते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा जब राजस्थान पहुंची थी, जितने भी लगभग 550 किलोमीटर का दायरा तय किया था और उसमें कहा जा रहा था कि सचिन पायलट ज्यादातर वक्त जो है वो राहुल गांधी के साथ रहते थे। अशोक गहलोत सुबह आते थे, उसके बाद वो चले जाते थे, लेकिन सचिन पायलट जो कि युवा हैं और राहुल गांधी की तरह वो लंबे समय तक चल सकते हैं, अगर फिटनेस की बात करी जाए वो भी उनकी नजर आ, आती है। तो इस तरह की तमाम चीजें जब हम लगातार देख रहे हैं तो यही इशारा जाता है कि भारत जोड़ो यात्रा जब राजस्थान में पहुंची तो उसको कहीं ना कहीं सचिन पायलट ने पूरी तरह भुनाने का काम करा। क्या वाकई में भारत में जो भारत जोड़ो यात्रा इन पांच राज्यों में गुजरेगी, लगभग लगभग 3700 कुछ किलोमीटर का सफर तय करेगी, तो क्या इससे बाकी स्टेट्स को भी राजस्थान की तरह ही फायदा होगा? ये काफी हद तक देखने वाली बात होगी। लेकिन दिल्ली में ये यात्रा पहुंची है, भारत जोड़ो यात्रा दिल्ली में पहुंची है और इस यात्रा के दौरान राहुल गांधी जो है वो काफी आक्रामक नजर आ रहे हैं। प्रियंका गांधी और सोनिया गांधी भी उनके साथ होंगी। तो किस तरह की चीजें नजर आएंगी, क्या वहां पर नजारे होंगे, ये हम आपको जरूर दिखाएंगे। इस तरह की खास रिपोर्ट आप हमारे साथ जरूर देखेंगे। लेकिन फिलहाल NEXT9NEWS की इस पेशकश में इतना ही। आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताएं। देखते रहिए NEXT9NEWS। नमस्कार।